जिस Cruise पर दो दिनों पहले ड्रग्स की party हो रही थी, इतना बड़ा बवाल हो गया, पूरा देश हिल गया इस खबर से कि किस तरह से party में महंगे दामों में टिकट्स बिकी है, ड्रग्स आए हैं। उसी Cruise में अब एक और party की तैयारी हो रही है और इस बार जो party की जा रही है उसे कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि Cruise वाले जो हैं अपनी इमेज को धोने का काम कर रहे हैं। जो बदनामी इस Cruise की हुई है, जो Cruise अभी सितंबर में स्टार्ट ही हुआ था और बुकिंग्स ले रहा था बड़ी-बड़ी पार्टीज की, ये सोचा था कि Aryan khan आएगा और party होगी तो Cruise की रौनक हो जाएगी सब तरफ सोशल मीडिया में, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, Cruise हो गया बदनाम। लेकिन अब फिर से Cruise एक और party की तैयारी कर रहा है। इस बार गरबा party है, नवरात्रि सेलिब्रेशन इस Cruise पर किया जाएगा, जहां पर लोग Cruise पर गरबा कर पाएंगे। और ये भी कहा जा रहा है कि जो लोग इस Cruise पर गरबा करने के लिए सवार होंगे उन्हें समंदर के रास्ते ही सोमनाथ तक ले जाया जाएगा Cruise के जरिए ही। इतना ही नहीं, गरबे के साथ ही अगर लोगों का फास्ट है तो उस हिसाब का खाना बनाया जाएगा और इस पूरे समय Cruise पर सिर्फ और सिर्फ वेजिटेरियन फूड परोसा जाएगा। बताइए, दो दिन पहले जिस Cruise में ड्रग्स बह रहा था उस Cruise का अब फेस्टिव तरीके से मेकओवर किया जा रहा है। वैसे आपको बता दें कि Cruise के मालिक ने तो ऑलरेडी इस पूरी ड्रग कंट्रोवर्सी से किनारा कर दिया है। उन्होंने कह दिया कि हमने तो Cruise दिल्ली की एक इवेंट मैनेजमेंट कंपनी को किराए पे दिया था और उन्होंने ये सब किया है। हम इस एक्ट की निंदा करते हैं और हम इस तरह की चीज़ें बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते हैं और ना ही हमारे Cruise में आगे भविष्य में ऐसा कुछ होगा। आपको बता दें कि इस मामले में 16 लोग arrest हो चुके हैं। जो ऑर्गेनाइजर्स थे उससे भी 4 लोग गिरफ्तार हो चुके हैं। इसी बीच खबर ये भी आ रही है कि Cruise को भारतीय सीमा में तैरने की या आगे बढ़ने की अनुमति ही नहीं थी, सिर्फ एक जगह Cruise रखने की अनुमति थी, लेकिन उसको ऐसे समंदर में चलाने की अनुमति नहीं थी। वेल, Cruise के मालिक भले ही इस Cruise की मेकओवर करने की बात कर रहे हो, लेकिन फंस चुके हैं Cruise के मालिक लोग भी, क्योंकि इस तरह की party जो ऑर्गेनाइज हुई, अब मुंबई पुलिस आ चुकी है इस मामले में और मुंबई पुलिस का कहना है कि आखिर ये party की परमिशन ली किससे, इतनी भीड़ इकट्ठी की कैसे, कोविड टाइम्स है, नियम लागू है कि 5 लोगों से ज़्यादा को इकट्ठा नहीं करना है, कहाँ हुई कोविड की पालना, कहाँ लोगों ने मास्क पहना, कहाँ सोशल डिस्टेंसिंग की पालना हुई, किससे आपने परमिशन ली, ये बहुत सारे सवाल है जिस पर मुंबई पुलिस इन्वेस्टिगेट करेगी।